Tamil Nadu premier league दो हज़ार बाईस के सीजन की शुरुआत तेईस जून से होने जा रही है। इस क्रिकेट लीग का ये छठा संस्करण है, जहां आठ टीमें इस टूर्नामेंट में खेलते हुए नजर आएंगी। पिछले कुछ समय से तमिलनाडु प्रीमियर लीग काफी फेमस हुआ है और इस लीग में कई अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी भी खेलते हुए नजर आते हैं। इस बार टूर्नामेंट तेईस जून से इकतीस जुलाई तक चलेगा। इस टूर्नामेंट का पहला मुकाबला Chepauk Super Gillies और Nellai Royal Kings के बीच तेईस जून को खेला जाना है। इन दोनों टीमों की बात की जाए तो काफी अनुभवी खिलाड़ी इस टीम में खेलते हुए नजर आएंगे और कुछ खिलाड़ी तो भारतीय टीम का हिस्सा भी रह चुके हैं। इस मैच का हम यहां आपको पूरा प्रेडिक्शन बताने वाले हैं, इसके लिए इस पूरे वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। इसके अलावा अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर दीजिए, ताकि आपको हर मैच का प्रेडिक्शन और सारे अपडेट्स का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। इंडियन सीमेंट कंपनी तिरुनेलवेली मैदान पर यह मुकाबला खेला जाएगा और पिच के मिजाज की बात करें तो शुरुआती समय में इस पर हल्की स्विंग नजर आ सकती है, लेकिन आमतौर पर इस तरह के विकेट स्पिनर्स को काफी मदद देते हैं। ऐसे में टॉस की भूमिका भी अहम रहने वाली है और टॉस जीतने वाली टीम पहले गेंदबाजी चुन सकती है। अब टीमों की बात करें तो Chepauk Super Gillies की कमान कौशिक गांधी को सौंपी गई है। इस टीम में कुछ ऐसे भी खिलाड़ी हैं जो विभिन्न I P L टीमों का हिस्सा रह चुके हैं। इनमें संदीप वॉरियर, राजागोपाल सतीश, एन जगदीशन, रवि श्रीनिवासन, साई किशोर, मणिमरण सिद्धार्थ आदि खिलाड़ी शामिल हैं। ऐसे में इस टीम की बल्लेबाजी और गेंदबाजी संतुलित नजर आ रही है। वहीं Nellai Royal Kings टीम की बात करें तो ये टीम भी काफी मजबूत नजर आती है। कुछ ऐसे अनुभवी खिलाड़ी इस टीम में शामिल हैं जिन्होंने I P L के साथ साथ इंडिया इंडिया रेड और इंडिया ब्लू के लिए मुकाबले खेले हैं। इस टीम की कमान अनुभवी बल्लेबाज बाबा अपराजित को सौंपी गई है और इस खिलाड़ी का क्रिकेट कैरियर काफी लंबा रहा है। इसके अलावा बाबा इंद्रजीत, संजय यादव, we Davidson कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं जो अच्छा खासा अनुभव रखते हैं। हालांकि दोनों ही टीमों की तुलना करें तो Chepauk Super Gillies अनुभव के आधार पर थोड़ा मजबूत नजर आती है, लेकिन टी ट्वेंटी मुकाबले में किसी भी समय कोई भी टीम बड़ा उलटफेर कर सकती है। और पिछले कुछ समय से तमिलनाडु प्रीमियर लीग काफी फेमस हुई है और प्रदर्शन के आधार पर कई खिलाड़ियों को I P L में भी मौका मिलने लगा है। नीचे डिस्क्रिप्शन में कुछ इंपॉर्टेंट लिंक दिए हुए हैं, यहां क्लिक करके आप हमारे एक्सपर्ट से बात कर सकते हैं और अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ और इंफॉर्मेशन भी अगर आपको चाहिए तो आप हमें कमेंट करके भी बता सकते हैं, जिससे हम आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में उसके बारे में सब कुछ बता सके। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक और शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर कीजिए हमारे चैनल को। साथ ही कमेंट भी करके बताइए कि आपको ये वीडियो कितनी पसंद आई है। इसके अलावा बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए, जिससे हमारी हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच पाए।